Hello everyone, और आप सभी का सौगत है कॉलेज वाला चैनल पे मैं रागव आज डिसकस करने वाला हूँ about branches in college अगर यार आप अभी 12th class से ज़स्ट पास आउट रहे और आपके दिमाग में doubts है कि ये computer science क्या होता है, information technology क्या होता है, electronics and communication क्या होता है इन में से कौन सी ब्रांच हमें लेनी चाहिए, mechanical क्या होता है ठीक है, यहाँ पे primarily मैं आज बात करने वाला हूँ computer science और IT और electronics and communication के बारे में कि कौन सी ब्रांच आपके लिए best रहेगी, किस में आर career opportunities सबसे ज़ादा है, किस में सबसे ज़ादा पैसा मिलता है कौन सी ब्रांच सबसे आसान है पढ़ने वे, किस ब्रांच में नंबर सबसे ज़ादा आते है, किस ब्रांच में नंबर सबसे कम आते है तो आज इन सारी चीदों के बारे में आप समय बात करने वाला हूँ शुरू करते हैं इस वीडियो को कभी इसके अंदर बहुत सारी वेरियेशन होती है, CS, AI, CS, DS, CS के साथ बहुत सारी चीदे लगाते हैं यहाँ और ब्रांच इस बढ़ाने के नहीं तो मोटा मोटा CS का क्या होता है यार, यहाँ पर अफकोर्स अगर आपको एक Software Engineer बनना है तो इसके लिए ब्रांच होती है टेक्निकली स्पीकिंग यह सस्ती Computer Science होती है, अब सस्ती से इसका मतलब यह नहीं है कि अब रांच अच्छी नहीं होती IT यानि की Information Technology यह बेसिकली यार, ज्यादा फोकस करती है Software पार्ट के उपर जैसे जो Computer Science होती है इसके अंदर भी अफकोर्स आपके Software के Subjects होते हैं, जैसे IT में होते हैं और बहुत सारे Subjects तो इनके 60, 70, 80% और मोच सेमिलर ही होते हैं बट Computer Science के अंदर कुछ Hardware-related Subjects भी होते हैं तो basically, technically speaking, एक College यह समझता है और यह बताना चाहता है कि अगर आप एक Computer Science के Engineer हो, या फिर Computer Engineering आपने करी है तो आप ना सिर्फ Software डेवलप कर सकते हो, लेकिन आप उनके साथ Hardware के साथ भी खेल सकते हो और दोनों को अच्छे से Integrate करना भी जान सकते हो जबकि Information Technology में, more or less, सबसे जाधा चीज़े क्या होते हैं कि आप बस App Development कर रहे हो, सिर्फ Software साइज जाधा देख रहे हो यहाँ पे Software प्लस Hardware लेकिन अगर Reality की में यहाँ आप से बात करो तो almost हर कॉलेज के अंदर, जैसे मेरे कॉलेज NSIT के अंदर भी और इवन IIT सारे Tier 1, Tier 2 कॉलेज के अंदर जो Companies आपकी Computer Science में आती है लाइक आपको हायर करने के लिए, रेक्रूट करने के लिए, राइट वही सेम आपकी Companies, Job Provide करने के लिए, Information Technology में भी आती है ठीक है, तो दोनों ही प्रांचे, Almost, Almost तारी Companies दोनों में आती है कुछ गिंती की एकाद ऐसी Company होगी, जो सिर्फ जैसे मान लो, Specivity Computer Science को अन्राव कर रही है और I.T. को नहीं करने हो वाली है, लेकिन, I.T. का Main से की बहुत जाद़ बेनेफिट यही है कि एक तो यह कम रैंक पर मिल जाती है, जैसे मान लीजी आपने Mainz का पेपर दिया या आपने कोई भी एंट्रेस एक्जाम दिया, तो Computer Science की सबसे highest cut-off होती है फिर आती है IT, फिर आती है Mathematics and Computing, फिर आती है आपकी Electronics and Communication, फिर Electrical, Mechanical, Bio-Tech and फलाना तिमकाना ठीक है तो यहां पर IT जादा असान होती है एक तो CS से, मतलब जो GPA होती है आपकी IT में जादा आती है यूशली, तो कि और भी इजी होती है, तो CS में अच्छी GPA आ जाती है GPA का मतलब होता है, आपने जैसे 10th में CGPA होगी आपकी, तो College में भी आपकी GPA slash CGPA यह सारी चीज़े होती है, जो grading points होती है, basically यह आपके marks होती है तो IT में नमबर लाना, College के exams में असान भी रहता है और companies almost सारी सेम आती है, तो it is a very good branch I would say कि दोनों almost equal branches ही यहां पर, मैं बोलूँँगा है फिर अगर मैं बात करूँ, इससे नीचे जो branch जिताना शुरू होती है तो आज कल यार, एक नई branch कापी आरे नगे, जिसका नाम है Mac Mathematics and Computing, ठीक है मेरी kind of a dream branch थी, क्योंकि मेरे को maths बहुत पसंद है लेकिन Mathematics and Computing में अगेन, आपके कुछ-कुछ subjects IT, CS वाले होते हैं और आपके almost हर semester या हर दूसर semester, basically हर semester में ही mathematics से related कुछ subjects आपके होते हैं अब ये maths आपकी IIT, JE वाली maths नहीं होती ये जादा basically linear algebra जैसी चीज़ी होती है यहां ठीक है तो हो सकता है आपको boring लगी हो सकता है आपको बढ़िया लगी लेकिन इसमें भी kind of आपका मोटिव क्या रहता है, ब्रांच का बिसे के लिए मोटिव यह रहता है कि यार मैंस में भी आप अच्छे बंजे होगे, आपको coding अच्छे से आएगी तो आप पुछ अच्छी शीज़ डेवलप कर पाओगे तो ये भी kind of IT जैसी ही ब्रांच जैसे इसमें भी almost बहुत सारी गंजी अलाओर होती है जो कि IT और CS में होती है अब इसके बाद आती है काफी डिफरेंट ब्रांच जो होती है हमारी क्या electronics and communication जिसका मैं भी एक स्टून है electronics and communication के जो हमारे subjects होते है यार इसमें दो भाग होते है of course, नाम से ही clear है electronics, communication तो electronics से related बहुत सारे subjects होते हैं यहां पर और communications से related भी बहुत सारे subjects होते हैं यहां पर तो इनका mixture है अब technically speaking, जो college चाहता है कि electronics and communication के students किस चीज में placement ले या फिर किस चीज में उनका नाम रोशन करें क्या इनको मतलब अपना करियर आगे पॉस्यो करना जी है एस ही के बाद तो इसी ब्रांच के बाद usually जो इनकी main placement होनी चाहिए वो होती है core placements कि मतलब NVIDIA जैसी company आप सबने सुनोगा graphic cards होते हैं NVIDIA के Qualcomm जैसी companies जिसके हमारे Snapdragon के processors होते हैं वो वाइर phone में आम company जो सब कुछ सबकु license provide करती है अपने designs का जो cores होते हैं आपके Apple के phones में या फिर हर phones तो यह सारी आठ टेकसस हो गई आपकी company ठीक है यह core electronics की field में आती है placements के लिए लेकिन core electronics में आप बहुत ही कम companies आती है specifically यह तो महां बता रहा हूं अच्छे colleges में ऐसी companies आती है इस और IT वाले लोग देते हैं और आप non-tech में भी अलाओड हो तो tech core non-tech तीन तरीके की आपकी placements होती है यहां पर तो आप non-tech में भी allowed अच्छा अब यह non-tech क्या होता है आप में से काफी नहीं को पता नहीं होगा tech आप kind of digital काम ही कर रही हो लेकिन आपको coding आना जरूरी नहीं है आपको problem solving आने की जरूरत नहीं है आप extra curriculum बहुत सारे ऐसे काम होते हैं वैसे तो वह सारे यह non-tech में आते हैं हमारे और उस पर भी अच्छा गाह सब ऐसा मिलता है तो EC में तीनों ही चीज़े allowed होती है अब यहां पर मैं बात करूं इसके बाद आती है आपकी mechanical electrical टेसी ब्रांच तो वह और भी ज्यादा आई वूट से हार्ड है जैसे EC सबसे हाड़ेस ब्रांच है काइंड ओफ जो EC है electronic communication तो वह बहुत जादा हार्ड है इसमें नंबर अच्छे नहीं आते हैं और मुझसे पूछा मैं तो प्रियर ली बता सकता हूं कि बहुत इकंदे नंबर आते हैं इसमें बहुत सरे बच्चों का जो मैं आपके क्लियर करने वाला हूं मेजन काफी बच्चों को यह लगता है कि भाई हम अपको अपना दिमाग नहीं चैना ना मेरी बात समझो आपको हो सकता है बुरे लग रहे हों कि मेरे शब्द लेकिन यह गलती हम मैं और मेरे बहुत सारे बैस पैशन दरने वाले बच्चे होती है या फिर इंपाट कोई भी होता है आज के टाइम पर मेकानिकल भली एवर ग्रीन बोस्ते हैं लोग मेकानिकल को सिविल को बहुत कम है प्लेस्मेंट के और जहां है भी जैसे टीटी ओ एक कॉलेज है जहां को मेकानिकल अच्छा है बहु तो वही बात है बहुत कम पैसा मेलता है मेहनत भी जादा है प्रांच टफ भी है नमबर भी अच्छे नहीं आते हैं तो जो आप मैसे कितने सारे बच्चे होंगे न जो हम यह सोचे होंगे कि मेरा पैशन गिये है मेरा इलेक्ट्रोनिक्स पैशन है एलेक्रिकल इसकी कट ओफ सब से जादा जाती है जैसे सीस की सब से जादा होती है फिर आइटी फिर माक एसी मेकानिकल आइट फॉन उस हिसाब से ही बारो अपना दिमाग यहां पर मतलब अब बात करते एक डॉक्ट्र जुद आधर जैनुवीन है कि यार फॉर एक्जामपन टियर वन क कॉलेज का मैं CS लूँ, IT नूँ तो यार यहां पर मेरा रिकमेंडेशन है पहले बाद तो देख लो कि वो टियर टू कॉलेज भी कहां पर लाए कर रहा है टियर टू के अंदर भी बहुत इप्चे है या उपर है उसके बाद यह देखो कि अगर आपको जो कॉलेज है काफी अगर मैं सिर्फ पात करूं तीर वन में बहुत अच्छे करते है कि क्या आयएटी का इलेक्ट्रोनिक्स और कमिनकेशन लूम या फिर नसाइटी निट अच्छी निटी इन सब का मैं CS तो यार यहां पर आपको ना कुछ चीजे करने पड़ेगी अगर मैं सिर्फ पात करूं यह निटी गास तो आप करने तोा इन हैं टी टींटे करने रहा हुंगि म्ल रहे होंगे अफ कॉरस अधी रहरी है चाथए जिस अगरा आप सिर्फ उर प्लेस्मेंट इन उरे खर और हैं या पर से अब चरई कौर Luigi लेकिन ऐसा नहीं है कि IIT में, EC में टेकमिस पर नहीं लग सकती, it is just that कि आपको वो subjects पढ़ने पढ़ेंगे दूसरा, अजर आप चाते हो कि brand value आपके लिए बहुत important है, आपको बाद में master's करना है या देखुच, सीज़ी सी बात ही है कि बनाई कितने ही लोग कुछ भी बोल जाएं कि यार कॉरेज मैंटर नहीं करता है, सब फरजी लोग है अगर हम मैं बात करूँ NIT या फिर NSIT DTU की एलेक्राणिसर कम्यूनिकेशन वर्सेस IP युनिवर्सिटी या कोई और tier 2 का CS तो यहाँ पे आर मैं clear recommend कर सकता हूँ कि आप अच्छे college के tier 1 का EC लेलो, वहाँ पे आपको opportunity मिल जाएगी computer science की, ठीक है कि mechanical में आजकल नहीं है placements, तो आप tier 2 का ही computer sciences के ओपर definitely prefer कर सकते हो, ठीक है अब यह tier 1 का मेरा मतलब था NITs and all, अगर IIT की mechanical की बात करूँ तो उसकी जगे पर मैं recommend करूँ कि आप अगर IIT की mechanical मिलनी दिये, फिर तो आपके NITs में CS, ECE विंडों बेटरेंस तो I hope आपको clear हो गया होगा कि क्या हमारी CS, IT branches, ECE branches और mechanical branches, इन में क्या differences होते हैं इनके बारे में अगर आपको detailed और जानना है तो आपके बताना कि, college-wise हम क्या such cut-offs लाए आपके नहीं कि, क्या-क्या शीज जाना बेटर रहेगा या कुछ ऐसी list of colleges तो में को definitely बताना comments के अंदर आपसे मिलते हैं next lecture में, I mean next video के अंदा है, मैं lecture के आदत होगी है, bye